आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कैसे आप अपने फोन में जो घड़ी है या क्लॉक है उसका फॉर्मेट 24 आर के फॉर्मेट में सेट कर सकते हैं जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं यहाँ पर जो टाइम दिखा रहा है साड़े 6 बज रहा है अभी यह जो फॉर्मेट आप देख रहे हैं यह 12 आर क्लॉक फॉर्मेट है इसका यह मतलब है कि दुफैर के 12 बजी के बाद फिर से 1,2,3,4,5,7,8,9,10,11,12 चालू हो बाद बज के 16,1,8,9,10,12 तो बारा बज़े के बाद 24 आर क्लॉक फॉर्मेट में 13,14,15,16,17,18,19 इस तरह चालू हो जाता है तो मैं आप को बताता हूं कैसे आप 12 आर क्लॉक को अपनी घड को अपनी घड़ी में 24 आर क्लॉक format में set कर सकते हैं, तो इसके लिए आप अपने phone की settings open कर लीजेगा settings में दूंडियेगा system कहा है, इसको scroll कर लीजेगा, तो देखिए phone में bottom पर आपको मिलेगा अगर आपका दूसरी company का phone है तो हो सकता थोड़ा ऊपर मिले आपको, तो देखिए जब मैं settings को minimize करता हूँ और आपको दिखाता हूँ clock format कैसा 24 hour format में set हुआ तो मैं इसको minimize कर देता हूँ तो देखिए, यहाँ 12 hour clock format में थोड़ी दिर पहले 6 बच के 32 minute हो रहा था, वहीं जब मैंने 24 hour clock format set किया है, तो यहाँ पर 18 बच के 32 minute हो गया है तो इस तरह देखिए, आप अपने फोन में 12 hour clock format को 24 hour clock format में change कर सकते हैं या set कर सकते हैं उम्मीद करता हूँ आपको step समझ में आऊंगे कैसे change करना है clock format को 12 hour से 24 hour में वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा मिलते अगले वीडियो में धन्यवाद